टाटा स्टील ने नया हाई लगाकर नया रिकॉर्ड बनाया है। जो इतने दिनों से नहीं दौड़ रहा था, उसने आज अपनी मूवमेंट दिखा दी। स्टील सेक्टर में तेजी की संभावना बनी हुई है। रेटिंग एजेंसी भी काफी ज्यादा बुलिश है स्टील सेक्टर को लेकर। टाटा स्टील में मर्जर भी होने वाला है। तो हम ये जानेंगे कि टाटा स्टील के आगे के टारगेट क्या होंगे और इसमें फायदा किन कंपनियों को होगा। जो ये सारी गणना हम अलग अलग स्टॉक ब्रोकर के सूत्रों के माध्यम से करेंगे। यश सिक्योरिटी की तरफ से टाटा स्टील बुलिश है, वह खरीदारी की सलाह दे रहे हैं। ब्रोकरेज हाउसों ने इसको ऐड की रेटिंग दी है और इसका टारगेट एक सौ तिरपन रुपये के आसपास बताया है। हम इसके पिवट लेवल की भी गणना कर लेते हैं। अगर इस शेयर में गिरावट की संभावना बन जाती है तो इसका पहले सपोर्ट 128 तक जा सकता है और अगर वह सपोर्ट टूट जाता है तो ये 123 तक भी जा सकता है। और तेजी की संभावना में इसका अभी पहले रेजिस्टेंस 138 के आसपास बना हुआ है और दूसरा रेजिस्टेंस इसका 142 पर आएगी और तीसरा रेजिस्टेंस एक पर आएगा। लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये शेयर बहुत अच्छा बुलिश है, लेकिन आप अपने एडवाइजर की सलाह जरूर ले। स्टॉक में काफी तेजी देखने को मिली है आज, हालांकि इसमें थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग भी आई है। कंपनी में मर्जर होने जा रहा है। सात सब्सिडर में टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट्स, तीन plate company Tata Metaliks Turf Indian Steel and Wires Tata Steel Mining और संड माइनिंग कंपनी शामिल है। सितंबर में दिए गए मर्जर प्लान के तहत सभी कंपनी के शेयर होल्डर को 10-10 शेयर मिलेंगे। मर्जर प्रक्रिया के दौरान कुल मिलाकर आने वाले समय में स्टील सेक्टर बुलिश हो सकता है। यह एक संभावना बनी हुई है, लेकिन हमेशा की तरह आपको अपने एनालिसिस पर इन्वेस्ट करना है। लेखियों की यह गणना सिर्फ न्यूज बेस है जो कि पूरी तरीके से गलत भी हो सकती है। मार्केट में ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग एक प्रोबेबिलिटी का गेम है। आप सभी को अपनी एनालिसिस जरूर लगानी है। धन्यवाद।